Hello everyone, welcome to my YouTube channel SG Studies. Today we are going to study about, we have started the fourth chapter of history of sixth standard, that is the Vedic civilization. The Vedic civilization, in that we have completed first part and uploaded that video on my YouTube channel. So you can, you अगर आपने वो नहीं देखा वो वीडियो हमारा फर्स्ट पार्ट का जो हमने फोर्थ चैप्टर का अपलोड किया है, तो आप जाकर देख लीजिए, जिसके कारण आपको जो पार्ट टू है वो समझने में आसानी होगी। हमने इसमें पढ़ा था वैदिक जो लिटरेचर वो किस तरह था, उसमें ऋग्वेदा संहिता, यजुर्वेदा संहिता, सामवेदा संहिता, अथर्ववेदा संहिता, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ ली थी। हमने उस वीडियोस में जो हमने अपलोड किया है उसमें एकदम डिटेल से पढ़ा है कि क्या-क्या किसके बारे में है। ब्रह्मणा टेक्स्ट ये भी हमने पढ़ा हुआ है, आरण्यकास ये भी पढ़ लिया है, उपनिषद ये भी हमने पढ़ लिया है, family system day to day life ये भी हमने वहाँ पर स्टडी करके हमने अपना वीडियो अपलोड करके रख दिया है। और अगर आपने नहीं देखा तो आप जाकर देख लीजिए, जिसके कारण आपको एक चैप्टर जो है, जो पार्ट टू है, वो एकदम अच्छे से समझ में आएगा। अब देखते हैं four point three, four point three agriculture, animal husbandry, economic and social life, यानी कि उस समय जो पीपल्स थे उनका agriculture किस, किस तरह उनको हेल्प करता था, उनका एनिमल हस्बेंड्री किस तरह था, उनका इकोनॉमी किस तरह आता था, social life किस तरह था, वो भी देखेंगे। Agriculture was the main occupation during the Vedic period, यानी कि जो agriculture था वो बहुत ही मेन ऑक्यूपेशन था। ज़्यादातर वहाँ सब लोग agriculture ही करते थे, दूसरे जो अलग-अलग ऑक्यूपेशंस थे वो उस समय डेवलप नहीं हुए थे। Agriculture उनका मेन माध्यम था जिससे कि उनका भोजन पानी सब चलता था। कब? वैदिक पीरियड में। Many oxen were yoked together to plough the field, यानी कि जो मेनी ऑक्सेन यानी कि बफेलो हो सकते हैं, जो घोड़े, घोड़े नहीं हो सकते, बफेलो, जो फिर काउस, बफेलो, जो लोग होते थे, जो ये प्राणी होते थे, इन्हें प्लफ के साथ बांध दिया जाता था और इन्हें भगाया जाता था, जिसके कारण जो खेती होती थी उसे जोता जा, जाता था। तो उस माध्यम मतलब जो ऑक्सेंस थे ये बहुत ही यूज़फुल हुआ करते थे उस समय। The plough had an iron ploughshare, यानी कि जो प्लफ को लकड़ी का नहीं हुआ करता था, कपड़े का नहीं हुआ करता था, मतलब जो अगर ऐसे चीज़ों का हो तो टूट भी सकता है, पर जब आयन का बना रहेगा, जब वो आयन यानी कि जो लोखंड का बना रहेगा तो उसमें वो खुदाई के लिए बहुत ही अच्छा होगा, उन्हें अंदर धस धस के खींचने में भी आसानी होगी। The Atharvaveda consider insect pest, pests and other animals that destroy crops and suggest certain remedies, यानी कि जो उस समय की जो जब agriculture हुआ करता था, जैसे कि अभी agriculture है तो हम फर्टिलाइजर्स मार देते हैं, कुछ दवा मार देते हैं, कुछ अलग अलग चीज़ें डाल देते हैं फिर खेती में, जिसके कारण इंसेक्ट्स नहीं लगते थे। पर उस समय जब इंसेक्ट्स, पेस्ट, एनिमल जब चरने के लिए जाते थे या फिर उन, उन्हें या फिर इंसेक्ट्स लग जाते थे जिसके कारण फसल ख़राब हो जाती थी, तो उन लोग क्या करते थे, cow dung was use as manure. अब उसमें कुछ लगे ना, इंसेक्ट्स ना लगे, फर्टिलाइजेशन यानी एकदम सॉइल एकदम फर्टाइल रहे, उसके लिए काउ डंग यानी कि गोबर उसमें डाला जाता था मैन्योर के हिसाब से, ताकि उसमें जो फर्टिलाइजर का कुछ कमी है तो पूरी हो जाए। During the Vedic period animals like horses, cows and dogs had special importance. जब वैदिक पीरियड था तो एनिमल, हॉर्सेस, काउस और डॉग्स और भी बहुत सारे जो जानवर थे इनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता था। अभी आप बोलोगे इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों दिया जाता था? अब इनको इंपॉर्टेंस दिया जाता था क्योंकि ये यूज़फुल थे उस समय। उस समय ये यूज़फुल आते थे। ये यूज़फुल क्या आते थे अभी देखते हैं। Cows were use as means of exchange, that is why cow were highly price. People took place special care to ensure that their cows would not be stolen. यानी कि उस समय जो काउस होते थे वो कभी-कभी एक्सचेंज होता हो जाते थे। कोई अगर चराने लेके गया, बहुत सारे लोग चराने लेके आते हैं, देखते हैं खलिहान में, तो कहीं कहीं एक्सचेंज ना हो जाए इसके लिए उनका ज़्यादा ख्याल रखा जाता था। उनके ऊपर रंग लगाया जाता जाता था, या फिर उनको कुछ क्लोथ पहना दिए जाते थे, या फिर कुछ निशानी उनके ऊपर लगा दिया जाता था। क्यों लगा दिया था? क्योंकि जो उस समय के जो काउस होते थे, अगर वो ज़्यादा दूध दे रहे, ज़्यादा अच्छी गाय है, तो उसकी जो प्राइस हुआ करती थी वो भी ज़्यादा हाई थी, उनकी प्राइस भी ज़्यादा हाई हुआ करती थी। वो चोरी ना हो जाए या फिर कोई उसे काट मार ना दे, उसके लिए भी ज़्यादा वहाँ पर प्रिवेंशंस रखी जाती थी। The horse was valued because of its speed. अब जो काऊ का हमने देखा कि उसको क्यों वैल्यू दिया जाता, क्योंकि वो दूध देती थी, मिल्क देती थी, जिसके कारण घी, चीज़, बटर मिल्क, ये सारी चीज़ें बन जाती थी। इस इसलिए उसका ज़्यादा ख्याल रखा जाता, ज़्यादा इंपॉर्टेंस था। अब उसी तरह हॉर्स का भी बहुत वैल्यू होता है, क्यों क्यों क्योंकि उसका स्पीड बहुत ज़्यादा है। हम घोड़े से फास्ट भाग सकते हैं? नहीं भाग सकते। उसका स्पीड बहुत ज़्यादा है, वो एकदम फुर्तीला रहता है, कभी भी उसको भगाएंगे तो भाग जाएगा, बहुत ही फुर्तीला रहता है वो। The Vedic period was skill in a taming the horses and harnessing them to the chariots. यानी कि जो उस समय का कोई भी चैरियट रेस होता था, रथ, रथ में हम घोड़े लगाते हैं, बैल नहीं लगाते। जो अलग-अलग होते हैं, कुछ चारा ले जाने के लिए, कुछ घास भूसा ले जाने के लिए, उस, उसमें हम गाय बैल ये सब लगाते थे। पर अगर कोई रथ है तो उसमें हमेशा घोड़ा ही रहेगा। जैसे कि हम यहाँ पर देख सकते हैं, तो कोई ये, ये रथ है तो यहाँ पर भी घोड़ा दिखाई दे रहा है आपको। तो इसको मतलब घोड़े को रथ के साथ टाई कर दिया जाता था और उसे भगाया जाता था। कुछ भी अगर हम हमें कहीं पे जाना है तो उस, उस समय कार, मोटरसाइकिल ये सारी चीज़ें नहीं रहा करती थी। रथ ही एक माध्यम था जिससे कि हम कहीं भी, भी कुछ फास्टली पहुँच सकते हैं अगर पैदल चलने के मुताबिक। The Vedic people were skilled in taming the horse and harnessing them to chariots. Chariots में उन्हें बाँध दिया जाता था। Chariots in the Vedic period had spoke wheels which are lighter than solid wheels. यानी कि उस समय जो चैरियट्स के जो व्हील थे, एक स्पोक व्हील आता था जो कि जो मिट्टी के व्हील या फिर लकड़ी के व्हील से हल्का रहा करता था, हल्का रहा करता था। तो सब लोग ज़्यादा उस समय स्पोक व्हील्स जो हुआ करते थे उन्हें ज़्यादा यूज़ करते थे, सॉलिड व्हील्स के ज़्यादा यूज़ करते थे। किस कौन सा wheels? Spoke wheels. The horse drawn the spoke wheels chariots of the Vedic period were swift and speedy. यानी कि अगर व्हील्स का वजन ज़्यादा रहेगा तो हॉर्स को भागने में तकलीफ होगी, अगर वही व्हील्स का वजन हल्का रहेगा तो जो हमारा रथ है या फिर घोड़ा बहुत ही स्पीड में भागेगा और हम कहीं पे पहुंचना चाहेंगे तो जल्दी पहुँच जाएँगे। तो उस समय सॉलिड व्हील्स को हटाकर स्पोक व्हील्स का यूज ज़्यादा हुआ करता था। अब देखते हैं in this period apart from agriculture and animal husbandry several other occupation had also flourish. यानी कि उस समय केवल agriculture ही नहीं हुआ करती थी, बल्कि agriculture होती थी पर agriculture ज़्यादा होती थी, पर उसको छोड़कर कुछ लोग जो थे कुम्हार या फिर कुछ और लोग थे जो कि अलग-अलग ऑक्यूपेशन को भी फॉलो करते थे और मतलब और, और भी अलग-अलग ऑक्यूपेशन धीरे-धीरे डेवलप होते गए। अब देखते हो क्या थे आर्टिसंस हैं कि जो आर्टिसंस होते हैं जो मटके बनाते हैं या फिर कुछ अलग-अलग चीज़ें जो बनाते हैं, कारपेंटर या फिर कुछ मटके जो बना रहे या फिर कुछ कोई घर बना रहे, तो इन्हें आर्टिसंस कहा जाता था उस समय। आज भी कहते हैं। The people practicing various occupation were an important part of the social system. यानी कि जो पीपल से अलग-अलग ऑक्यूपेशन में अपनी खूबी दिखा रहे, तो ये बहुत ही अच्छी बात है ना कि इंडिपेंडेंट यानी कि एक सोशल सिस्टम बन रहा है हमारा। The form independent, they form independent organisation known as shrinis and guilds. यानी कि उस समय जो अलग-अलग जो इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशन अपना खोलते थे, कोई कुम्हार होता था, कोई कारपेंटर होता था, कोई अलग-अलग चीज़ों में, कोई कोई अलग व्यवसाय में पार्ट लिया करते थे, तो उन्हें शेरनिस और गाइल्स क्या कहा जाता था। The head of guild was known as Shirsathi. अब जो इनका हेड हुआ करता था, जो इन्हें बताता था किस तरह करने का है, या फिर उनसे जो खरीदता था और उसे ले जाकर मार्केट में बेचता था, उसे श्रीसाठी कहा जाता था। However slowly the status of skill artisan became secondary. और धीरे धीरे चलकर जो इनका आर्टिसन का जो स्किल था ये धीरे धीरे कम होता गया, धीरे धीरे कम होता गया, थोड़ा डेवलपमेंट मतलब अलग-अलग चीज़ें आने लगी, तो इनका जो हुआ वो सेकेंडरी में आ गया। पहले प्राइमरी में चलता था पर धीरे-धीरे होकर सेकेंडरी में चला गया। क्यों चला गया? क्योंकि सब, बहुत सारे लोग और भी फॉलो करने लगे, तो जो छोटे-मोटे जो लोग थे वो भी उसमें चले गए, तो जिसके चलते आदमी ज़्यादा हो गए उस व्यवसाय में, आदमी लोग ज़्यादा हो गए, तो ये सेकेंडरी में चला गया, agriculture प्राइमरी में आ गया, agriculture प्राइमरी में आ गया। Due, during this period, during this period There were four varnas. अब इस समय फोर वर्णास थे। अब देखते हो कौन कौन से फोर वर्णास है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, यहाँ पे के लिखा है तो आप उसे के साइलेंट पे आएगा तो ये आएगा क्षत्रिय। क्या आएगा? क्षत्रिय। वैश्य, वैश्या, सॉरी वैश्या एंड शूद्रा। अब जो ये लोग थे वर, ये फोर वर्णास थे। अब इनका काम क्या था? The varnas were determined by the occupation of the people. अब जो ये अलग-अलग जो क्षत्रिय हुआ करते थे, ब्राह्मण हुआ करते थे, वैश्या हुआ करते थे, शूद्रा, इनको इनके ऑक्यूपेशन के हिसाब से जज किया जाता था कि अगर तुम बहुत ही बड़े इंसान हो तो तुम्हें उस तरह का तरीके का स्टेटस मिलेगा, उस तरीके का स्टेटस मिलेगा। पर in the later period, but इसके कुछ महीने बाद, साल बाद क्या होने लगा, the varnas came to be determined on the basis of birth, this gives rise to caste. यानी कि पहले ऐसा हुआ करता था कि जो पीपल्स, अगर समझ लो एक, एक राजा है तो उसका बेटा भी राजा बनेगा, ऐसा उस समय हुआ करता था। कोई कुंभार है तो उसका बेटा कुंभार बनेगा, कोई अगर मंत्री था तो उसका बेटा मंत्री बनेगा, ऐसा हुआ करता था। पर उसके बाद क्या होने लगा कि अगर मंत्री का बेटा चलते चल, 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 चलते आगे आगे आगे, जिसके चलते बाद में इनके बीच में ना ऐसा होने लगा कि अगर ये कुंभार के घर में जन्म लेता है तो ये छोटा हो जाएगा। कुंभार अगर समझ लो कुंभार जो है, जो कुंभार है वो एक छोटे मतलब छोटा मोटा व्यवसाय करता है, और जो राजा है वो बहुत ही बड़ा व्यवसाय करता है। तो उनको लगा कि जो छोटे मोटे जो कुंभार हैं, जो छोटे मोटे कुंभार हैं वो अब बड़े नहीं हो पाएँगे, राजा का बेटा ही राजा बनेगा, कुंभार के बेटा कुंभार बनेगा। तो अलग-अलग ब-, घर में बर्थ होने के कारण इनके बीच में कास्ट का डिफरेंसेस आ गया। क्या डिफरेंसेस आ गया? कास्ट का। The caste system led to inequality in the society, और इसी के चलते सोसाइटी में इनइक्वालिटी आ गई। पहले आरण्यक, उपनिषद या फिर ऋग्वेदा, सामवेदा, उस समय ये कास्ट का इनइक्वालिटी नहीं हुआ करता था। पर जब से सारी चीज़ें जब डेवलपमेंट होते गई, डेवलपमेंट होती गई, उसके चलते जो इनइक्वालिटी सोसाइटी में आती गई। During the Vedic period certain notion, notion about leading an ideal life and had become well establish. यानी कि ड्यूरिंग द वैदिक पीरियड जो छोटे मोटे नो-, नोशन, यानी कि जो छोटे मोटे अबाउट लीडिंग एन आइडल, यानी कि छोटे मोटे जो लोग हुआ करते थे उन्हें भी एक सम्मानित लाइफ जीने का अधिकार नहीं था। सम्मान यानी कि आइडल यानी कि एक आदर्श लाइफ, आइडल यानी आदर्श हैड बिकम वेल इस्टेब्लिश उस समय होने लगा। देयर वर फोर स्टेजेस, वहाँ पे कितने स्टेजेस थे? Four. Ashramas from the birth to death. The first ashrama was ब्रह्मचार्य आश्रम और the period of staying with the guru to learn from him. यानी कि जो फोर फोर टाइप के स्टेजेस आ गए, फोर टाइप के स्टेजेस आ गए, उसमें से पहला स्टेज था ब्रह्मचार्य आश्रम। इसके हिसाब से जो पी-, कोई भी पीपल है वो जाकर अपने गुरु से शिक्षा लेता है, अपने गुरु से शिक्षा लेता है, उसकी पूजा करता है, उसे अपना पूरा योगदान देता है। तो इसका मतलब होता है ब्रह्मचार्य आश्रम। यानी कि जो पीपल होता है, कोई भी इंसान, वो पूरी ज़िंदगी अपने अपने गुरु के चरणों में रहकर बिता देता है, उनकी सेवा में बिता देता है, उसी को कहते हैं ब्रह्मचार्य आश्रम। ब्रह्मचार्य आश्रम, इसे याद रखना, आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है। The next stage after successful completion Brahmacharya Ashrama was गृहस्थ, गृहस्था, गृहस्थाश्रम, यानी कि गृहस्थ आश्रम। जो मतलब जो पहला हमने देखा फोर स्टेजेस थे, तो पहला स्टेज क्या है, ब्रह्मचार्य आश्रम, जिसके हिसाब से गुरु अपने जो शिष्य है वो अपने गुरु के चरणों में पूरा जीवन अर्पित कर देता है उसकी सेवा में। और दूसरा आता है गृहस्थ आश्रम, उसके हिसाब से it was accepted that during the this period a man would carry out the his duties toward his family and society with the help of his life and with the help of his wife. यानी कि जो पीपल है गृहस्थ आश्रम में जो पीपल्स होते हैं वो पूरा जो उनका योगदान होता है, जो पूरा योगदान होता है वो उनके फैमिली के ऊपर होता है। यानी कि जो तुम कुछ भी काम कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, उन अपने वाइफ की मदद लेनी है, खुद को अपनी वाइफ की मदद करनी है, और गृह की जो खर्च होते हैं, गृह में जो खर्च होते हैं, जो हमें ज़रूरत पड़ती है, उससे पूरा अच्छे से अपना ड्यूटी निभाना टूवर्ड्स हिज फैमिली, अपने फैमिलीज के ऊपर अपना ड्यूटी निभाना है, उनकी सेवा में ही पूरा जीवन अर्पित करना है। तो आज भी हम वही कर रहे हैं, हम ब्रह्मचार्य आश्रम बहुत कम लोग फॉलो करते हैं, गुरु जो शिष्य लोग होते हैं वो फॉलो करते हैं, पर आज इंडिया में बहुत ही ज़्यादा गृहस्थ आश्रम फॉलो होता है। The third stage was वानप्रस्थ आश्रम। वानप्रस्थ आश्रम मतलब हमें पता ही चल रहा है सीधा, गृहस्थ पचा, पता चला कि गृहस्थ आश्रम जो है उससे पता चलता है गृह के ऊपर योगदान देना, और वनप्रस्थ आश्रम इससे पता चलता है a one man was expected to detach himself from the household, retire to a solitary place and lead a very simple life. यानी कि वन, वन, वन क्या, क्या लिखा है पर, वनप्रस्थ आश्रम, वनप्रस्थ आश्रम, इसके हिसाब से पता चलता है कि इंसान सारी चीज़ें त्याग कर जाकर एक आश्रम में रहता है, यानी कि उस, उस आश्रम को जहाँ पर वो उसे शांति मिले, कोई जंगल में, कोई सूनी मुनी जगह पे वो जाकर अपनी लाइफ को मतलब उसका लाइफ पूरा मतलब सब भगवान के ध्यान में पूरा बिता देता है, पूरा ध्यान में बिता, बिता देता है, एक शांत जगह पर रहने लगता है, अपनी जो पूरी हाउस होल्ड जो है पूरी परिवार को त्याग कर कहीं जाकर एक संन्यास ले लेता है, उसे कहते हैं वनप्रस्थ आश्रम। क्या कहते हैं? वनप्रस्थ आश्रम। अब देखते हैं फोर्थ स्टेज क्या है। The fourth stage was the संन्यास शर्मा। क्या? संन्यास आश्रम। क्या कहते हैं? संन्यास आश्रम। अब देखते हैं संन्यास आश्रम में क्या होता है। At this day the convention was renounce all the relation, led the life in order to understand the meaning of human life and not stay in one place. यानी कि संन्यास आश्रम में पता चलता है कि संन्यास ले लेता है और वनप्रस्थ आश्रम में यानी कि वन में जाकर भगवान को पूजना, भगवान को में ध्यान में खो जाना, उसको वनप्रस्थ आश्रम। गृहस्थ आश्रम यानी घर के ऊपर अपना जो खुद का ड्यूटीज है, टुवर्ड्स ड्यूटीज अपनी फैमिली के ऊपर होना चाहिए। और इसके पहले पढ़ा ब्रह्म आचार्य शर्मा, उसमें पढ़ा गुरु का जो मतलब गुरु के ऊपर अपना शिष्य का पूरा जीवन अर्पित होता है। तो इसमें सन एक पहला अभी आता है संन्यास आश्रम। इसमें होता है जो पीपल्स जो होते हैं उनका पूरा रिलेशन अपने लाइफ से हट जाता है और जाकर वो अपने जीवन को समझने के लिए कि मनुष्य का जीवन होता क्या है उसे समझने के लिए इधर उधर भटकता रहता है, दूसरों को समझाता है कि ऐसे हम लोग घर में आते हैं कुछ पुजारी लोग कि ऐसा आपके साथ क्यों हो रहा है, कुछ इसके ऊपर कुछ तंत्र मंत्र चल रहा है, इस तरह बता, बातें बताते हैं। वो संन्यास आश्रम होते हैं, वो सबको ज्ञान बांटने के लिए इधर उधर घूमते रहते हैं अपने ह्यूमन लाइफ का मतलब समझने के लिए, उसे कहते हैं मतलब वो पूरा संन्यास ले लेता है। पहले क्या to, to understand the meaning of human life and not stay in one place, एक जगह पे स्थिर नहीं रहते ये लोग। अब देखते हैं रिलीजियस आइडियाज़। अब उस समय के रिलीजियस आइडिया किस तरह थे? Religious ideas of the Vedic period, force of nature such as sun, wind, rain, lightning, storms and rivers were given to the form of deities. यानी कि उस समय लोगों को ऐसा लगता था कि जो यह हवाएँ चल रही हैं, ये बिजली जो कड़क रही है, जो ज़्यादा बारिश हो रही है, कुछ तूफान आया, आंधी पानी आया, या फिर कुछ नदी का ब-, ब-, बढ़ना, ये सारी चीज़ें भगवान करते हैं, ये सारी चीज़ें भगवान करते हैं। पर तो तभी इन लोग क्या सोचते थे कि ये सारी चीज़ें मतलब नेचुरली नहीं हो रही, ये भगवान हम पे, अगर हमने इनको, इनको लगता था रिलीजियस आइडिया बस आइडियाज़ वालों को ऐसा लगता था कि हमने कुछ पाप किया है, हमने कुछ पाप किया है जिसके कारण भगवान हमें ऐसे दंड दे रहे हैं, भगवान हमें ऐसे दंड दे रहे हैं, ऐसा इन्हें लगता था। But Vedic composition pray them to become life giving forces. अब इनका मानना था कि अगर हम भगवान हम पे हमें सज़ा दे रहे हैं, हमसे कुछ गलती हुई, ऐसा अंधविश्वास चलता था उस समय वैदिक पीरियड में। वैदिक पीरियड में अंधविश्वास ज़्यादा हुआ करता था। तो ये सारे लोग पूजा करते थे, यज्ञ करते थे, अलग-अलग स्त्रियों को उसमें डालते थे कि स्त्री का हम योगदान देंगे भगवान तो भगवान खुश होके हमें इन सारी समस्याओं से बचाएँगे, हम पे ऐसा दोबारा वार नहीं करेंगे, हम बेटों को अर्पित करेंगे यज्ञ में, उनको जला देंगे, एक पुरुष को लाकर उसमें जला देंगे। तो ये क्या सही था उस समय? नहीं सही था। उस समय लोग अंधविश्वास ज़्यादा माना करते थे। अंधविश्वास हमेशा नुकसानदायक ही होता है, ऐसा उन्हें नहीं पता था। पर आज के पीपल्स जो इंडिया के और जो वर्ल्ड के पीपल्स हैं, ये अंधविश्वास को नहीं मानते। हम देखते हैं गाँव, गाँव खेड़े में कहीं कहीं माना जाता है, पर इंडिया में बहुत ही कम जगहों पर माना जाता है ये सारी चीज़ें। पहले बहुत ही ज़्यादा लोग माना करते थे इसको, अक्सर सभी लोग माना करते थे। The Vedic people put offering into a yajna fires to please them. अब जो ये, ये वैदिक पीपल्स थे वो याजना फायर करते थे, याजना मतलब यज्ञ जलाते थे और उसमें किसी का योगदान देते, किसी को अर्पित कर देते थे, किसी को अर्पित कर देते थे कि अगर इसमें यह मनुष्य जाएगा तो भगवान खुश हो जाएँगे। This offerings were called havi, और इसी को हवी कहा जाता है। बोलता है हवी का शिकार हो जाना, इसी को हवी कहा जाता है। Yagna is the act of offering havi into fire. अब जो यज्ञ होता है उसमें लोगों को हवी करता है, फायर में उसको यज्ञ कहते हैं, उसी को याजना कहा जाता था। Initially the yajna rites very simple. पहले जब याजना था वो बहुत ही सिंपल तरीके से हो जाया करता था, but later the rules of yajna become harder and harder. अब जो बाद में पहले सब सिंपली हो जाया, हो जाया करता था, पर इसके बाद धीरे धीरे जब हो लोग को थोड़ा समझ में आने लगा तो ये भी और भी हार्डर बना दिया और भी लोगों को तकलीफ़ देने लगी। इसके हिसाब से भगवान ऐसा लोगों को ऐसा लगने लगा कि भगवान हमें हमसे खुश नहीं है, हमें इन्हें खून अर्पित करना होगा, हमें इन्हें एक जीवन देना होगा, ऐसे लोगों को ऐसा लगता था। इसलिए ज़्यादा हार्डर हार्डर बन मतलब जो बहुत ही ज़्यादा कष्ट होते गया लोगों को। The importance of priest went to increasing. अब जो प्रेस्ट यानी कि जो पुजारी लोग या फिर जो ऐसा कहते थे कि ऐसा करोगे तो ऐसा होगा, जो प्रेस्ट होते जो पुजारी लोग, यही सब लोग करवाते हैं, यही सब लोग करवाते हैं, है ना, हम समझते हैं। तो ये ज़्यादा इंक्रीजिंग होते गया उस समय। People on Vedic period had thought about how the natural phenomena occur. अब उस समय के लोगों को पता भी, ये थोड़ा ज्ञान हो गया था, पहले उतना ज्ञान नहीं था पर बाद में थोड़ा ज्ञान हो गया कि ये जो नेचुरल फेनोमेना ऑकर क्यों होते हैं, क्यों तूफान आता है, हम्म, क्यों नदी का ब-, क्यों नद-, बाढ़ आता है, क्यों स्टॉर्म्स आते हैं, क्यों लैंडस्लाइड होता है, ये सारी चीज़ें जो फेनोमेना नेचुरल फेनोमेना है ये लोगों को धीरे धीरे समझ में आने लगा। Summer is followed by the rainy season. जो समर है वो रे-, और उसके बाद क्या कौन सीज़न आता है, रेनी सीजन आता है। जब रेनी सीजन आता है तो उसके बाद क्या आता है, विंटर सीजन आता है। ऐसा सबको लगने लगा और ऐसा उस समय जाने जाने लगा जो कि आज भी माना जाता है। और ये जब उनको ये जो ये बातें थी ये इनको थोड़ा सच लगा और ये सच भी है, ये सच भी है कि रेनी सीजन के बाद सॉरी समर के बाद रेनी, रेनी के बाद विंटर, ऐसा उन, उन्हें पता चलने लगा। और उन्हें ये भी पता चलने लगा कि नेचुरल फिनोमेना क्यों होते हैं, क्यों हवाएँ चलती हैं, क्यों फटाफट नदी का बढ़ता है, क्यों लैंडस्लाइड होता है, सन का जो किरणें ज़्यादा क्यों पड़ने लगती है, ऐसा इन्हें पता धीरे धीरे चलने लगा। वैदिक से सीधे सीधे आगे आगे चलते आए हैं डेवलपमेंट के रास्ते पे। This is a regular cycle in nature. अब जो ये है ये एक रेगुलर साइकिल है। क्या रेगुलर साइकिल है? समर के बाद रेनी, रेनी के बाद विंटर, ये रेगुलर साइकिल है, ये आते जाते रहता है। ऐसा थोड़ा होता है बारिश एक ही बार आता है, ठंडी एक ही बार आता है, आते रहता है ना चार चार महीने में। The cycle in the nature and his life cycle that moved with a wet term by the Vedic people etcetera. इन्हें धीरे धीरे पता चलने लगा कि ये साइकिल किस तरह चलता है। The life of all living beings is a part of cycle in nature. अब जो ये सब लिविंग बींग्स में जो लिविंग थिंग्स है उनके जीवन क्या होता है, मृत्यु क्यों होता है, सब मरते क्यों, फिर पैदा क्यों होते, ये सारी चीज़ें इन्हें धीरे धीरे पता चलने लगी। Disturbance in the cycle of nature led to calamities. अब इन्हें पता चल गया कि जो नेचर में डिस्टर्बेंस होती हैं, हम अगर कुछ ज़्यादा वेस्ट करते हैं, कुछ ज़्यादा अगर धुआँ करते हैं, तो इससे कि ज़्यादा बारिश होने लगती है। ये सारी चीज़ें डिस्टर्बेंस अगर हम नेचर में करते हैं तो नेचर जो हार्मफुल क्लाइमेटिस अपने आप ऑकर हो जाती हैं। Everyone should be careful not to let it happen. अब सबको लगने लगा कि हम अब बहुत केयरफुल रहेंगे कि हम ऐसे ही कार्य करेंगे जो हमारे लिए अच्छा होगा, ऐसा कार्य नहीं करेंगे जो हमारे लिए हानिकारक हो सकता है। ऐसा सबको केयरफुल रहने के लिए कहा गया। Nobody should break the laws of nature. अब कोई भी नेचर के लॉज को ब्रेक नहीं करेगा। It was believe that following this rules was to follow dharma, follow dharma. अब सबको लगने लगा कि अगर हम ये सारे रूल्स फॉलो करेंगे, ये सारे रूल्स, तो हम एक धर्म को फॉलो कर सकते हैं, एक अच्छे लाइफ जी सकते हैं। हमें किसी को यज्ञ में अर्पित नहीं करना होगा, किसी बालक को अर्पित नहीं करना होगा, किसी कोई भी खून हमें नहीं देना होगा, ऐसा सबको लगने। अब देखते हैं Vedic Civilization में पॉलिटिकल सिस्टम किस तरह था। जिस तरह भी मिनिस्टर से, चीफ मिनिस्टर से और भी सारे लोग हैं, उस तरह उसी तरह जो जब पॉलिटिकल सिस्टम जब Vedic Civilization था तो ये राजा महाराजा थे या फिर कुछ ऋषिस थे जो महाराज को गाइड करते थे कि किस तरह आपको काम करना चाहिए, क्या शुभ होगा क्या अशुभ होगा। ऐसी बहुत सारी अनसुनी बातें या फिर आप बोल सकते हो कुछ ऐसी बातें जिन पर विश्वास करना भी सही नहीं था। A Vedic period, each of village had a, had no, had a known as Gramani, यानी कि हर एक मतलब कहीं भी जाओगे एक विलेज रहेगा, उसके हेड को ग्रामणी कहा जाता था उस समय। अभी प्रधान बोलते कुछ और भी बोलते हैं, पर उस समय ग्रामणी कहा जाता था। A group of village form a vish. अब जब बहुत सारे विलेजेस आ जाते हैं, बहुत सारे विलेजेस, तो उसे विश कहा जाता है, उसे क्या कहते हैं, विश कहा जाता है। Whose head was called Vishwapati. क्या कहते हैं उसे, विश्वपति। यानी कि एक गाँव के विलेज का कोई विलेज है तो उसके हेड को कहेंगे ग्रामणी, और जो बहुत सारे विलेजेस को कंट्रोल करने वाला रहता है उसे क्या कहते हैं, विश्वपति। जिस तरह भी बहुत सारे स्टेट्स है तो उसमें स्टेट क्या को स्टेट, तो उसका चीफ मिनिस्टर है, तो बहुत सारे चीफ मिनिस्टर, बहुत सारे विलेज कंट्रोल करता है चीफ मिनिस्टर, तो बहुत सारे चीफ मिनिस्टर को कौन कंट्रोल करेगा? प्राइम मिनिस्टर कंट्रोल करेगा। उसी तरह जैसे ग्रामणी, बहुत सारे ग्रामणी है, तो उसको कंट्रोल कौन करेगा? विश्वपति कंट्रोल करेगा। सेवरल विश्व फॉर्मर जाना, अब जब बहुत सारे विश्व आते हैं, जब बहुत सारे विश्व यानी कि जब विलेज विलेजेस से विश्व बनता है, विश्व से जना बनता है। क्या बनता है? जना, जना बनता है। हम्म? जैसे बहुत सारे स्टेट से इंडिया बनता है, इंडिया से मतलब बहुत सारे स्टेट से एक इंडिया बनता है और इंडिया से बहुत सारा वर्ल्ड बनता है। समझे आप? Later when Jana settle into a specific region it came to be known as Janapada. अब जब जना है एक कोई भी जगह पे सिचुएटेड हो जाता है पूरा मिलाकर, उसमें बहुत सारे विलेजर्स, विश, विश्वपति, जनापद सब ऐसे लोग रहते हैं। जब एक जगह पे वो सिचुएट हो जाता है, जैसे इंडिया एक जगह पे सेटल हो गया है तो उसे इंडिया कहते हैं। उसी तरह जब एक सेटल होता है उसे जनापद कहा जाता है। क्या कहा जाता था? Janapada. A head of Jana was known as Nripa, Nripa और राजा। अब जब कोई भी एक जना जनपद है, कोई एक जनपद है, अपने पेरेंट्स से पूछते हैं कि जनपद मतलब क्या होता है, उनको अच्छे से पता होगा। तो जनपद जब एक कोई होता है तो उसे कंट्रोल करने के लिए एक निरापा होता है। कौन होता है? नृपा। उसे राजा भी कहते हैं, यानी कि पूरा जो कंट्रोल होगा किंग के हाथ में होगा। The main duty of king were to protect the people. अब किंग की क्या ड्यूटी होती है? पीपल्स को प्रोटेक्ट करे, टैक्सेस कलेक्ट करे, ताकि वो एडमिनिस्ट्रेशन को एफिशिएंटली रूल कर सके। In order to run the administration, जब कोई एडमिनिस्ट्रेशन को रन करना होता है तो किंग अपॉइंट वेरियस ऑफिसर। तो किंग को अकेला तो कर नहीं पाएगा, जैसे प्राइम मिनिस्टर तो अकेले नहीं कर पा रहे, पूरे इंडिया को प्राइम मिनिस्टर अकेले कंट्रोल कर रहे नहीं, कुछ सीएम से, कुछ प्रधान है, कुछ मंत्री है, उनके जरिए कंट्रोल कर रहे। उसी तरह राजा महाराजा भी ऑफिसर्स को अपॉइंट करते थे ताकि सब जो उनका जो जनपद है, उनका जो किंगडम है, उसके अंदर कुछ भी दुर्घटना ना हो। The Purohit priest and the Senapati of the army were officers of special importance. यानी कि जो पुरोहित हुआ करते थे या फिर सेनापति, उनका दरबार में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस था। सेनापति का पुरोहित, पुरोहित यानी आप देखोगे हर एक दरबार में कोई ना कोई एक पुजारी रहता है या फिर कोई प्रेस्ट रहता है जो कि राजा को गाइड करता है। क्या करता है? राजा को गाइड करता है। The officer who collected the taxes was known as Bhagduk. अब जो ऑफिसर जो होते हैं, सेनापति के जो ऑफिसर्स, वो जब किसी से कलेक्ट करते हैं, क्या कलेक्ट करते हैं? टैक्सेस, उसे भागदुक कहा जाता है। भाग मीन्स शेयर, जो उनके अगर कोई भी कारपेंटर है, वो कारपेंटिंग का धंधा कर रहा है तो उसमें कुछ उसको प्रॉफिट हुआ तो उस प्रॉफिट में से आधा हिस्सा टैक्स में चला जाएगा। किसके हाथ में जाएगा? फिर वो किंग के हाथ में जाएगा और फिर किंग उससे क्या करेगा? किंगडम में कुछ अच्छा करने की कोशिश करेगा, सबके लिए कुछ अच्छी सुविधाएँ करने की कोशिश करेगा। The person who collect the king share of produce of Jana was called Bhagduk. अब जो किंग के कहने पर जो ये टैक्सेस लेता है पीपल से, जो पीपल के शहर में से, उसे भागदूक कहा जाता है। There were four institution who guided the king, Sabha, Samiti, Vidhat and Jana. अब जो किंग अकेला तो कुछ कर नहीं पाएगा, मतलब सारी चीज़ें तो नहीं कर पाएगा। जैसे कि प्राइम मिनिस्टर सारी चीज़ें अकेले नहीं कर सकते, इसलिए उन्हें सभा बिठानी पड़ती है। सभा के हिसाब से क्या क्या तय हुआ है वही चीज़ इंडिया में फॉलो होगा। उसी तरह जब सभा, समिति, विधात, जना सभी बिठाया जाता था, सब एक दूसरे से परामर्श करते थे क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, उसी के हिसाब से किंग अपना फैसला सुनाया करता था। The people of state participated in their working. जो स्टेट के पीपल से उनको भी पार्टिसिपेट करना होगा तभी उनके अधिकार मिल पाएँगे। वुमेंस भी पार्टिसिपेट करती थी। Women too participated in the work of Sabha and Vidat. The Sabha consisted of senior citizen of the state whereas the Samiti was general body of the people. यानी कि जो सभा होता है, जो सभा होता है उसमें खाली सीनियर लोग बैठते हैं, जिनको जो ज़्यादा बुद्धिमान होते हैं या फिर जो ज़्यादा एकदम उनके हाथ में कुछ गुण होता है वो सभा में बैठते हैं। और जो समिति होती है उसमें पूरा पूरा जनपद बैठते हैं, फिर गांव के कोई भी उसमें आ सकते हैं समिति में। Later on the Vedic thought Samiti, Smriti and Purana were compose. बाद में जो वैदिक जो थॉट्स थे, वैदिक ने क्या क्या किया, किस किस तरह से सबको इंस्पायर किया, या फिर उन्होंने जो कर्म बोले हैं कि यही चीज़ें करनी चाहिए, ये अच्छी चीज़ें होती हैं, ये विश्वास वाली चीज़ें हैं, तो उसके ऊपर कम बुक्स कंपोज किए गए या फिर उसके ऊपर किताब भी लिखी गई, ग्रंथ भी लिखा गया उसके ऊपर। After the period of time the religious streams based on the Vedas, Smritis, Purana and local tradition came to be known as Hinduism. अब जो ये वेदास थी, स्मृति, पुराण, ये सब किस में आती है? हिंदी में आती है, हिंदू हिंदुइज्म में आती है, जो हिंदी कास्ट को फॉलो करता है। मुस्लिम तो उसको फॉलो नहीं करेगी, क्रिश्चियन भी इसको फॉलो नहीं करेगी, या फिर कोई अंग्रेजन भी इसको फॉलो नहीं करेगी। ये खाली हिंदू जो कास्ट वाले हैं, जो हिंदू ट्रेडिशन है, जो परंपरा है हिंदू की, ये इसमें ही आती है। स्मृति, पुराण आता है सब, ये सब हिंदू कास्ट में ही आता है। जो vedic literature है भी अक्सर ज़्यादातर हिंदू में डिपेंडेंट है। किसके ऊपर डिपेंडेंट है? हिंदू में। पहले कास्ट का डिफरेंसेस नहीं होता था, बाद में जब जब से बर्थ होने लगा लोगों का दूसरे दूसरे कास्ट में, उसी तरह कास्ट के डिफरेंसेस आने लगे। Along with the Vedic stream, अब जो ये वैदिक का जो धारा बह रही है उसके चलते there were religious trends which took a different position from the Vedic one. अब जो इसके चलते जो वैदिक का जो अलग अलग रिलीजियस ट्रेंड जो चल रहा है उसने अलग अलग पोजीशन लिया, कोई जाकर अच्छा बन गया, कोई उसी रास्ते में नीचे भी है। Regarding yajna rates and varna system, किसके हिसाब से? याजना जो उन्होंने किया था, वर्ण जो उन्होंने किया था, इस उसके हिसाब से वैदिक जो Civilization था उसने बहुत ही ज़्यादा अच्छा डेवलपमेंट, अपने अच्छी खासी डेवलपमेंट कर ली थी। We will learn more about them in the next chapter. अब हम इनके बारे में जो कुछ और भी जो है बुद्ध के बारे में, महावीर के बारे में सारी चीज़ें हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। कैसा लगा आपको video? थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो या फिर थोड़ा सा भी आपको समझ में आया हो तो प्लीज़ इस video को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिए, हमें सपोर्ट कीजिए guys. Thanks for watching video. Please like, share and subscribe to my channel. If any doubt was there then you can ask me. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए।